हेलो। ओ बिज़ी आदमी। ओ हेलो।
हेलो।
इधर देखो।
यहाँ पर भी थोड़ा सा है।
थोड़ा जैसा नहीं ढंग से मारो झाड़ू बेटा। Hey guys welcome to my channel. तो मेरे सभी व्यूअर्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और सुबह के बजे हैं अभी साढ़े सात। तो मौसम है आज ख़राब। आपको पता है यहाँ पे पता क्या हो रहा है? ठंडी ठंडी सी हवाएँ चली है, मौसम ख़राब है, बारिश हुई नहीं, लेकिन ठंड जो है काफ़ी हो गई है इन दिनों। आजकल सुबह शाम ठंड होती है और रौनक को थोड़ा सा काम करवा रही हूँ आजकल, क्योंकि इसका आज से पहला दिन शुरू है मोबाइल से इसकी आदत छुड़वाने का, तो इसको थोड़ा अपने साथ बिज़ी रखूँगी काम में। इस तरह से आज सुबह से मैंने ना इसके पास झाड़ू पकड़ा के रखा है ताकि ये झाड़ू मारता रहे। और पहले ना ये इंटरेस्ट लेता था, अब उतना इंटरेस्ट नहीं लेता है क्योंकि अब फ़ोन में होता है ना ज़्यादा, तो फ़ोन की आदत छुड़वानी अब सही ही रहेगी, नहीं तो फिर आंखें ख़राब हो जाएगी। तो आज से इसकी ट्रेनिंग शुरू। पहले ये था कि चलिए नए सेशन में जो है स्कूल ओपन हो जाएंगे तो बच्चे बिज़ी हो जाएंगे। अब स्कूल का पता नहीं है क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो गई है आज से, तो आज से इसकी ऑनलाइन क्लासेस भी शुरू और काम काज की ट्रेनिंग दोबारा से शुरू हालांकि करता है। और मौसम जो है बहुत अच्छा है, अच्छा ही है, मतलब कि अप्रैल में जो है ठंड पड़ गई है, बारिश हो जाए तो काफ़ी अच्छा हो जाए, धूल धूल है। ये है जी रौनक का झाड़ू, यहाँ पे कुछ पार्ट्स अभी बचे हुए हैं, बट कोई बात नहीं, धीरे धीरे सीख जाएगा मेरा बेटा। मुझे ना कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे कि आ, कुछ बहुत सारे तो नहीं थे, कुछ कुछ जो क्वेश्चन आते हैं ना उनके आंसर मैं आपको आज वीडियो के एंड में दूंगी। थोड़ी बहुत बात करूंगी आप लोगों के साथ क्योंकि ज़रूरी हो जाता है बीच बीच में। तब तक आप मेरे प्यारे प्यारे फ्लावर्स देख लो। गाइस बाहर ना बाल्टियाँ भर के रखते हैं, मैं तो इनको साइड में रख देती हूँ, लेकिन मम्मी को ये भरी हुई चाहिए यहाँ पे दरवाजे के पास, तो इनको भर देंगे हम। पानी हमारा खुला डुला आता है, जैसे कि मैं बोलती हूँ, नहाई थी ना तो अपने कपड़े यहाँ पे डाल दूँगी। मैं जो है गर्मियों में हमेशा सुबह नहाती हूँ, सर्दियों में शाम को नहाती हूँ। बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा भी था कि आप जो है शाम को क्यों नहाते हैं, तो गाइज़ शाम को नहाने का एक ही रीज़न होता है कि मुझे ठंड बहुत लगती है, इसीलिए मैं शाम को नहाती हूँ। लेकिन अब मैं जो है गर्मियों में सुबह नहाती हूँ। रौनक जो है अभी सारे काम करके फ्री हो गया है, क्लास लगाने के लिए रेडी हो रहा है, तो अपना फेस वॉश कर रहा है। रौनक को जो है नए कपड़े पहनना, नहाना, धोना थोड़ा ज़्यादा पसंद नहीं है, पर इसको जो है मैंने शाम को नहलाया था क्योंकि कल शाम को ना ठंडी ठंडी सी हवा चल पड़ी थी। चलिए रौनक अब तैयार हो रहा है मेरा पुत्र क्लास लगाने के लिए क्योंकि साल की पहली क्लास है। और गाइज़ मुझसे ना एक क्वेश्चन और पूछा जाता है बार बार ये आपकी मम्मी का घर है या मतलब कि सास का? तो थोड़ा मैं ना सासू माँ नहीं बोलती हूँ, मैं मम्मी ही बोल देती हूँ फटाफट से। गाइज़ ये ना मेरा ससुराल है, मेरी मम्मी का घर नहीं है मतलब कि मेरे मम्मी पापा का नहीं है, मेरे जो है सास ससुर का घर है ये। तो थोड़ा सासू माँ बोलना मुझे फॉर्मेलिटी से लगता है तो मैं मम्मी ही बोलती हूँ तो मम्मी ही बोल देती हूँ फटाफट से। ठीक, अब दिखाओ ज़रा।
हाँ तो थोड़े गीले हैं।
अच्छा इधर मुड़ो तो। हाँ तैयार। और इसका चार्जिंग पे भी लगा है इधर।
और परे भी लगा है।
अच्छा कैसे महसूस हो रहा है रौनक थोड़ा? बोलोगे?
अच्छा महसूस हो रहा है।
अच्छा चलो फिर ब्रेकफास्ट करते हैं। रौनक का मोबाइल छुड़ाने की निंजा टेक्निक बर्तन भी धुलवा रही हूँ। अच्छे से धोना, ठीक है?
हाँ जी।
रौनक को आते हैं बर्तन धोने?
हाँ जी।
अच्छे से अच्छे से रौनक।
फिनिशिंग टच
अच्छा फिनिशिंग टच भी होती है इसमें?
मेरे मेरे लिए तो होती है।
कैसी होती है वैसे फिनिशिंग टच
जितने हो सके उतने पार्ट्स में विम लगा दो।
ओके हाँ जी धोए बर्तन?
तो मैंने टू कप्स और वो जो जिस जिससे चाय जब डालती नहीं कप में वो वाला दादी को धोने के लिए बोल दिया क्योंकि
हम्म। इसकी दादी से सहन नहीं हुआ रौनक बर्तन धो रहा था। और मैं पी रही हूँ अभी चाय। ब्रेकफास्ट हो गया है मेरा।
मेरा भी हो गया है।
और मैंने अभी तक वीडियो का शुरुआत नहीं की मतलब कि welcome to my video. Raunak की आज क्लास है ना तो इस वजह से आठ बजे के लिए सब हो गया है बस थोड़ा सा बिस्तर वगैरह अभी ठीक करने को। और पावना ठंडे हो गए क्योंकि मैंने थोड़े से कपड़े धोए थे। फेस वॉश किया है अभी कुछ नहीं किया है बिंदी वगैरह कुछ भी नहीं लगाया है। हल्का हल्का सा सिर्फ़ सीरम अप्लाई किया है। चलिए चाय फिनिश करती हूँ फिर मिलती हूँ आपसे। रौनक यहाँ पे क्लास लगाएगा। अब अभी तो जो है शुरुआत हो रही है। फिर बहुत से लोग मुझे क्या बोलते हैं कि आप जो है रौनक को डिस्टर्ब करते हैं, लेकिन रौनक को डिस्टर्ब नहीं करती हूँ मैं, अभी शुरुआत ही हो रही है। आज तो इनका इंट्रो होगा, नई क्लास टीचर होंगे तो मैं फटाफट से यहाँ पे कपड़े वगैरह रख देती हूँ।
और आप लोग मेरे बेटे के लिए बेस्ट विशेस देना।
मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे रौनक का टाइम टेबल लिख के रखा है मैंने। फिर बीच में ना जैसे मैसेज होते हैं, फिर वो इनबॉक्स में दूर दूर रहते हैं ना, इस वजह से थोड़ी प्रॉब्लम रहती है। मैं क्या करती हूँ, इस तरह से लिख के रखती हूँ और कहीं पे भी चिपका के रखती हूँ ताकि एकदम से ही ये देख सके कि कौन सी क्लास इसकी किस टाइम होती है। तो मैं ना अभी गाइस आज अभी यहाँ पे जहाँ वॉइस ओवरिंग कर रही हूँ ना, यहाँ पे रोड पे हूँ अभी, जा रही हूँ कहीं, कहाँ जा रही हूँ वो मैं कल शेयर करूँगी। तो चलिए गाइस अब वॉइस ओवरिंग बाद में होगी, पता नहीं ये वीडियो आपको शाम तक कब तक मिलेगा, लेट ही मिलेगा शायद, दिन तो दिन को तो नहीं मिलेगा, पाँच बजे के बाद ही मिलेगा।
सब लोग नाचो रे सब लोग नाचो रे ओ ओ ओ ओ
एक मिनट भाई साहब किस खुशी में?
क्लास ओवर हो चुकी है इस खुशी में।
हाँ। अच्छा जी। पता नहीं ये ठंडी ठंडी सी हवा कहाँ से आ रही है, बारिश हो नहीं रही है, बारिश हो जाए तो अच्छा। अगर बारिश होगी ना तो ये खुश्क ठंड नहीं रहेगी। बिल्कुल अजीब सा मौसम हो गया है, ठंड तो इतनी हो गई है ना, मार्च का महीना इतना गर्म हो गया था, लेकिन आजकल बहुत ही ज़्यादा है मतलब कि आग जलानी पड़ती है। आज सुबह से रौनक ही धो रहा है बर्तन। खुद ही धोने थे? अच्छा।
यहाँ पर बाढ़ आ चुकी है।
सहन नहीं हो रहा है कि रौनक बर्तन धो रहा है। मलका की दाल बन रही है आज शाम को। रौनक की फेवरेट है, पर मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है। चलिए गाइस मिलती हूँ अब थोड़ी देर बाद।
हम्म तबला।
रौनक कम खोल बेटा नल का।
जब भी विम का यूज़ करो ना थोड़ा एक्स्ट्रा ले लिया करो वरना कई बार हाथ को ऐसे ऐसे करने की मन नहीं करता और सारा उसमें ही निकल जाता है।
स्क्वीज करने का।
हाँ। हम्म।
आज का दिन कैसा रहा आपका मोबाइल के बिना?
थोड़ा बहुत अच्छा ही गया।
खाए पिए पिए नंद बन रहे रौनक नंद।
गौर से देखिए इस बच्चे को, आधे बर्तन धो के भाग रहा है। गाइस बच्चे ऐसे ही होते हैं, ऐसा नहीं है कि मैं इसको लगा के ही रखती हूँ, बस थोड़ा सा इसको कर देती हूँ। चलिए फटाफट से अब बर्तन धोती हूँ मैं। आगे यहाँ पे आप?
हाँ जी।
हाँ एक कमेंट आया था ना मुझे कि क्या था कि हाँ दुल्हन को भी दिखाओ। तो गाइस मैंने पहले ही बताया था कि दुल्हन यहाँ पे नहीं है, वो जो है ड्यूटी पे है, अभी आएगी, जब आएगी तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। वो बहुत ज़्यादा कैमरा फ्रेंड है, आ जाती है कैमरे में। तो कल तो वो यहाँ थी नहीं, उसका प्री वेडिंग शूट था कल, तो वो गई थी अपनी प्री वेडिंग शूट। कमेंट मुझे क्या आया था कि सी एच एस एल के एग्ज़ाम है उनके, तो उनको विश करना है, अपना समझ के मुझे बोलते हैं ना, तो बेस्ट ऑफ लक, आपका एग्ज़ाम जो है बहुत अच्छा जाए। और भी मुझे एग्ज़ाम्स के लिए बहुत आते हैं और बर्थडे के लिए भी बहुत आते हैं। कि जिन लोगों के ना बर्थडे के लिए जो आते हैं ना, जो जिनके बर्थडे हो गए हैं, अगर किसी को मैं विश नहीं कर पाई हूँ, मुझे एक बीच में था कि चार को जिनका बर्थडे था ना, मैं विश नहीं कर पाई क्योंकि उनका यश नाम लिखा था शायद उनका ना, उनका बर्थडे था, तो सॉरी आपको मतलब कि मैं विश नहीं कर पाई। और आज भी मैंने फिर दोबारा वही कमेंट देखा, आ जाते हैं ना, जैसे हम देख सकते हैं पुराने से पुराने, क्योंकि कोई भी पुरानी से पुरानी वीडियो हो ना, उस पर जो कमेंट आते हैं वो हमें एकदम से यहाँ वाइट स्टूडियो में शो होते हैं। ऐसा नहीं होता है कि वो दब जाते हैं, दिख जाते हैं, सिर्फ स्पैम कमेंट जो है वो नहीं दिखते हैं। गाइज उसके बाद फिर मुझे और कमेंट आ रहे थे कि डॉग के लिए कि उसके ऊपर दवाई लगा दीजिए, तो उस टाइम ना हमने उसको सेवलॉन डिटॉल वगैरह जो भी रहता है मम्मी ने और मेरे हस्बैंड ने लगा दिया था।
तो मुझे लगा कि वो चीज़ क्योंकि घाव दिखाना ना मुझे कभी मतलब कि ठीक नहीं लगा और ना मैं खुद भी ज़्यादा नहीं देखती हूँ क्योंकि कई लोगों को ना ये ऐसी चीज़ें देखने से थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। चली गई है और जिनकी वो होगी वो उसकी अब हम लोगों को पहाड़ी है, है ना पता होता है कि भाई कुत्तों को अगर लेपर्ड जो है मुँह लगा लेता है और ना इन पीछे मुझे बाद में पता चला कि जो हमारे घर के पीछे है ना यहाँ पे एक पीछे नेपाली भैया रहते हैं उन्होंने जो है लाइट चला दी थी और उस लेपर्ड को ना उन्होंने गर्म जैसे क्यों लग रहा है तू?
नहीं।
डर ही लगता है बच्चों का। और उन्होंने क्या किया था कि उस उसको लेपर्ड को <laughs> भगा दिया था और ऐसे ना आ, खतरा रहता है बार बार वहाँ आने का इसलिए आज तो वो यहाँ थी ही नहीं। पर हम ध्यान रखते हैं बहुत से कमेंट्स आ रहे थे कि आपका जो है बाहर निकलने का खतरा होता है। तो गाइस जो लेपर्ड वगैरह होते हैं ना वो लाइट के पास नहीं आते हैं और शाम को जो है लाइटें जल जाती है ग्यारह बारह बजे तक चली रहती है और सुबह फिर हम तभी उठते हैं जब रोशनी हो जाती है। भाई जैसा बाकी ऐसे खतरे वाली कोई बात नहीं है क्योंकि उधर से साइड से जहाँ से खतरा है वहाँ से गेट है फिर अगली साइड को तो आपको पता ही है फिर। ध्यान रखते हैं हम, इसका तो हम बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। बहुत से लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि हमारा नाम लीजिएगा, इस ब्लॉग्स में ना नाम लेना ठीक नहीं रहेगा, फिर किसी के नाम अगर नहीं लेते ना फिर नाराज़ हो जाते हैं और मैं झेल चुकी हूँ, इसीलिए मैं अब किसी के नाम नहीं लेती हूँ। बर्थडे जिनका है उनको भी हैप्पी बर्थडे। और मुझे एक कमेंट जो है दो तीन बार उनका कमेंट दो तीन वीडियो पे आ गया है कि आपने जो है गुलाब के पौधे को पॉट में कैसे उगाया है। गाइस यहाँ पे तो मैं हमेशा ही ग्रो कर लेती हूँ। मेरे दो मैंने अगस्त में लगाए थे ना तो दोनों ही ग्रो हो चुके हैं, उसमें तो फ्लावर्स भी आ गए हैं और दो जो मैंने है दिसंबर में अभी ग्रो किए थे और उसमें भी पत्तियाँ आ गई हैं, मतलब कि आगे जो है अभी जुलाई अगस्त तब तक उसमें भी जो है फूल आ जाएंगे। और मैं बताऊंगी कैसे सिंपल सा है, कलम कट करनी पड़ती है और बस मिट्टी में जैसे ही उसमें खुद से ही जड़ें फट जाती है। बाकी मैं जब लगाऊंगी ना तब आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी, उसके लिए थोड़ा वेट करना होगा क्योंकि आजकल उसका टाइम नहीं, दो टाइम ही लगता है वो, या वो सावन में लगता है, बारिश होती है ना जब रेनी सीज़न होता है उस टाइम लगती है, और या फिर वो अभी लगता है जब मतलब कि सैप चढ़ना बोलते हैं ना, जैसे फ्लावरिंग वगैरह होती है उस टाइम, तो बस दो टाइम लगता है। हाँ जी, और एक जो है सीमा जी, उनके कमेंट्स आते हैं ना, इसीलिए उनका नाम ले रही हूँ क्योंकि सच्ची में उनका कमेंट पढ़ के ना मुझे बहुत ही मतलब कि अच्छा लगा क्योंकि वो हमेशा मेरी वीडियोस देखती हैं। और उन्होंने क्या कमेंट किया था कि कल उनके जो है हस्बैंड का जो है ऑपरेशन हो रहा था और फिर भी उन्होंने मेरी वीडियो देखी और मुझसे जो है मेरी पूरी वीडियो पे कमेंट किया और मुझे बोला भी था कि प्लीज़ जो है प्रे करिएगा गॉड से, तो मैं आपके हस्बैंड के लिए सच्ची दिल से प्रे करूँगी कि वो ठीक हो जाए। और बहुत अच्छा लगता है जो मेरे साथ दिल से जुड़ चुके हैं ना भाई, ये है कि हाँ कनेक्ट रहना ही रहना है। और जो मेरी वीडियोस डेली देखते हैं ना, सच्ची मैं भी उनके साथ दिल से जुड़ चुकी हूँ। जो लोग जितने लोग भी देखते हैं और जो कमेंट्स करते हैं सबका दिल से थैंक यू. और एक कमेंट मुझे ना बहुत ज़्यादा आता है कि आप अपने माथे पे जो है बिंदिया हमेशा लगाया कीजिएगा। इस हमारी साइड पता क्या होता है, kotgarh साइड में इधर ना लोग पता नहीं क्यों, अब आप लोगों को थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन इधर इतना ना लेडीज़ जो है सजने संवरने पे ज़्यादा ध्यान नहीं देती है। और मैं मानती हूँ कि बिंदी सिंदूर लगाना अच्छा लगता है, ठीक भी रहता है, कोशिश मेरी यही होती है। अब गाइस अभी भी ना मैं फेस वॉश कर चुकी हूँ, अपना जो नाइट स्किन केयर है वो कर चुकी हूँ। स्पेशल वीडियो में आने के लिए मैंने ना बिंदी लगा दी है। मैं शाम को बाल भी खोल देती हूँ और बिंदी वगैरह भी निकाल देती हूँ, क्योंकि फिर हो जाता है ना सारी रात। और जैसे मैं कल ऊपर गई थी ना, जैसे खाना वगैरह बनाया तो मेरी बिंदी छूट गई थी और फिर याद ही नहीं रहती है। ऐसा कुछ नहीं होता ना, इज़्ज़त और जो है श्रद्धा वो दिल से होती है। कोशिश यही होती है कि हम भी लगाएं, हमें भी अच्छा नहीं लगता है बिना बिंदी के रहने का, पर यार फिर ऐसे हो जाता है ना कई बार छूट जाती है। हम लोगों का थोड़ा अलग है, आप मतलब कि हम लोग थोड़े अलग टाइप के हैं कोटगढ़ के, मुझे ऐसे लगता है। इधर शायद जो कोटगढ़ से देख रहे होंगे मेरे वीडियो वो समझ रहे होंगे। ऐसा नहीं है कि हम बिंदी नहीं लगाते हैं, हमें बिंदी लगाना अच्छा लगता है सब कुछ ही, पर इतना ना यहाँ की लेडीज़ मतलब कि थोड़ा इतना नहीं, <laughs> थोड़ा अलग है यहाँ का। बाकी कोशिश करूँगी कि बिंदी हमेशा लगा के रखूँ। और बाकी एक कमेंट तो बहुत ही ज़्यादा फ़नी आता है, वो आता है क्या कि मुझे ए, एक का नहीं आता है, वो बहुत से आते हैं कि आपकी साइड से हमें शादी करनी है। ये बात मुझे पता है क्योंकि जब मैं चंडीगढ़ जाती हूँ ना, वहाँ पे भाभी जी भी बोलते हैं मेरे कि उधर के जो लड़के लोग हैं वो चाहते हैं कि शिमला साइड से इधर से शादी करेगा। इस मेरा जो है कोई भी शादी वाला वो चैनल नहीं है। और आजकल के लोग जो है खुद से ही अपने लिए जो है अपना जीवन साथी चुन के रखते हैं। और हमारी साइड से ना ज़्यादा जो है बाहर के लिए मतलब कि हिमाचल प्रदेश से बाहर के लिए शादियां करना प्रेफर भी नहीं करते हैं और ये हो भी नहीं सकता है क्योंकि ये बिल्कुल नामुमकिन वाला काम है। तो चलिए गाइज़, ये थे कुछ कमेंट्स जो कि आज की वीडियो मतलब कि लेटेस्ट थे जो मेरी नज़र में आए। वीडियो का कर देती हूँ अब मैं यहीं पे ही एंड। मैं मिलूंगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, stay safe, stay home, bye करो।
बाय।